नमस्कार, मैं हूं arjita mishra और आप देख रहे हैं India Public Khabar. इतना भी ना गुमान कर अपनी जीत पर है बेखबर, तेरी जीत से ज्यादा चर्चे शहर में मेरी हार के हैं। ये इस वक्त एकदम फिट बैठता दिख रहा है यूपी की बतौर सीएम कमान संभाल चुके उन दो सियासी धुरंधरों पर जो कभी एक दूसरे के साथ गठबंधन करके मैदान में उतरे तो कभी आमने सामने की लड़ाई में पूरी शिद्दत के साथ एक दूसरे को चैलेंज देते दिखते हैं। बीते कुछ चुनावों में हालांकि एक की पार्टी तो पूरे जोर शोर से चुनाव लड़ी और कई में जीती भी, लेकिन दूसरे की पार्टी का तो ग्राफ हर चुनाव बीतने के साथ लगातार डाउन ही होता जा रहा है। हम बात कर रहे हैं सपा मुखिया akhilesh yadav और बसपा सुप्रीमो mayawati की। वैसे हाल ही की बात ले लें तो यूपी में हुए उपचुनाव से लेकर maharashtra और jharkhand में जो विधानसभा चुनाव हुए उसमें भी बसपा के ग्राफ का तीर नीचे ही रहा। लेकिन इन सब के बीच बसपा सुप्रीमो ने akhilesh yadav को एक बड़ा झटका दिया है, जिसे देखकर akhilesh yadav खुद भी हैरान हैं, क्योंकि बसपा सुप्रीमो हार कर भी akhilesh yadav से आगे निकलती दिखाई दी है। लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन का हाथ थामकर मैदान में उतरे akhilesh yadav की सपा ने लोकसभा चुनाव में जिस तरह बम्पर जीत दर्ज की, उससे bsp से लेकर bjp तक हर किसी को यह मैसेज मिला कि akhilesh yadav की दो हज़ार सत्ताईस के यूपी विधानसभा चुनाव में वापसी को लेकर उनकी तैयारी को किसी भी तरह अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। और इसी कॉन्फिडेंस के साथ चाहे आगे हुए जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव की बात हो या फिर हाल ही में हुए यूपी उपचुनाव के साथ साथ maharashtra और jharkhand विधानसभा चुनाव की, इन सभी इलेक्शंस में samajwadi party न सिर्फ पूरे दमखम के साथ उतरी बल्कि यूपी, जम्मू कश्मीर और maharashtra में तो वो अपनी इंडिया गठबंधन की साथ ही congress के लिए भी सीट बंटवारे पर अड़ने से सिरदर्द बनती नजर आई। हालांकि जहां जम्मू कश्मीर में बीस सीटों पर चुनाव लड़ने के बावजूद सपा के सभी उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई, तो वहीं अब की maharashtra में उसने दो सीटों पर जीत का स्वाद चख लिया। लेकिन यूपी उपचुनाव में चौगुने जोश के साथ उतरी samajwadi party के नौ में से सिर्फ दो कैंडिडेट ही विधानसभा का रास्ता तय कर पाए। वहीं दूसरी तरफ बसपा सुप्रीमो mayawati को हरियाणा में इनेलो के साथ गठबंधन करके और जम्मू कश्मीर में अकेले चुनाव लड़कर हार का मुंह देखना पड़ा। तो वहीं इसके बाद हर चुनाव में किसी के भी साथ गठबंधन ना करने की भीष्म प्रतिज्ञा के साथ बसपा सुप्रीमो यूपी के उपचुनाव और maharashtra के साथ jharkhand में भी अकेले बूते पर मैदान में उतरी, लेकिन नतीजा उनको सिफर ही हाथ लगा। मगर इसके बावजूद सपा की maharashtra और यूपी में दो दो सीटों पर जीत के बावजूद इस वक्त चर्चा बसपा सुप्रीमो को jharkhand में मिली उस हार की है जिसने akhilesh yadav को भी यहां पीछे छोड़ दिया है। तो क्या है आखिर पूरा माजरा, आइए समझते हैं।
असल में झारखंड में बसपा सपा से आगे निकल गई है। जी हाँ, वैसे तो बसपा झारखंड की सभी इक्यासी सीटों पर चुनाव लड़ी थी, लेकिन उसने एक भी सीट हासिल नहीं की। लेकिन झारखंड में बसपा का वोट परसेंटेज जरूर शून्य दशमलव सात आठ फीसदी रहा, जो कि samajwadi party से ज्यादा है, क्योंकि झारखंड में सपा का वोट प्रतिशत महज शून्य दशमलव सात तीन फीसदी है। शुरुआत में सपा ने झारखंड की इक्कीस सीटों पर चुनाव लड़ा, मगर एक प्रत्याशी का नामांकन रद्द हो गया था, जिसके बाद बीस सीटों पर सपा ने चुनाव लड़ा। लेकिन इन बीस सीटों में से ग्यारह सीटों पर सपा को नोटा से भी कम वोट मिले। चार सीटों पर सपा तीसरे नंबर पर रही। सपा को सबसे ज्यादा सैंतालीस हजार उनतालीस वोट पकौड़ विधानसभा में मिले, जबकि सबसे कम दो सौ अट्ठासी वोट सारथ में मिले। सपा को झारखंड में कुल एक लाख तीस हजार चार सौ बत्तीस वोट मिले, जो कि झारखंड में पड़े वोटों के शेयर में से शून्य दशमलव सात तीन फीसदी था। सपा ने जिन बीस सीटों पर चुनाव लड़ा, उनमें से सात सीटें bjp और उसके सहयोगी jdu के खाते में गईं, जबकि बाकी सीटें इंडी गठबंधन के खाते में गईं। कई सीटें ऐसी रही जहां samajwadi party ने congress का वोट काटने का काम किया। मसलन गढ़वा में भाजपा की जीत सोलह हजार सात सौ तिरपन वोटों से हुई, वहां सपा को आठ हजार छियानवे वोट मिले। इसी तरह बरही में bjp की जीत उनचास हजार से ज्यादा वोटों से हुई और यहां सपा को तेईस हजार छह सौ उनतीस वोट मिले। कुछ सीटें ऐसी भी रही जहां congress सपा को मिले वोटों की वजह से हारते हारते बची, जैसे कि छतरपुर में congress की जीत महज सात सौ छत्तीस वोटों से हुई, यहां सपा ने चार हजार पांच सौ चौरानवे वोट हासिल किए, यानी कि बसपा ने यहां सपा को वोट परसेंटेज के मामले में जरूर पछाड़ दिया। बड़ी बात यह है कि यूपी उपचुनाव के लिए प्रचार अभियान खत्म होने तक बसपा सुप्रीमो या उनकी पार्टी का कोई भी बड़ा नेता कैंपेन में नहीं उतरा, लेकिन maharashtra और झारखंड में बसपा सुप्रीमो ने एंड मोमेंट पर एक एक रैली जरूर की, जिसका फायदा झारखंड में सपा को वोट परसेंटेज के मामले में पछाड़ने के तौर पर भी मिलता दिख रहा है। चलिए एक एक करके आपको उन भाषणों की याद दिलाते हैं जो बसपा सुप्रीमो ने झारखंड और maharashtra में प्रचार के दौरान दिए। सबसे पहले बात करें झारखंड की, तो बसपा सुप्रीमो ने पलामू जिले के हुसैनाबाद में एक रैली को संबोधित करते हुए bjp, congress और अन्य क्षेत्रीय दलों पर निशाना साधा था। बसपा सुप्रीमो ने अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग समुदायों को उनके उचित लाभ, खासकर आरक्षण से वंचित करने का इन पार्टियों पर आरोप लगाया था। तो वहीं बसपा सुप्रीमो Mayawati ने पुणे में भी चुनावी सभा के दौरान बैलेंसिंग पावर के रूप में सरकार बनाने वाली पार्टी का समर्थन करके लोगों को न्याय दिलाने का वादा किया था। बसपा सुप्रीमो Mayawati ने यहां कहा था कि दूसरे दलों से उन्होंने इसलिए चुनाव नहीं लड़ा उनके साथ क्योंकि उनको वोटों का ट्रांसफर हुआ ही नहीं। यही नहीं, बसपा सुप्रीमो ने इस दौरान congress सांसद राहुल गांधी पर भी जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी आरक्षण व्यवस्था खत्म करना चाहते हैं, उनका बयान चिंताजनक है और congress की जातीय मानसिकता को दर्शाता है। जातिवादी पूंजीवादी विचारों के कारण दलितों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों, मुसलमानों और ओ बी सी की स्थिति में सुधार नहीं हुआ है।
वहीं आरक्षण में वर्गीकरण पर बात करते हुए बसपा सुप्रीमो Mayawati ने कहा था कि आरक्षण में वर्गीकरण स्वीकार्य नहीं है। कई राज्य सरकारों ने आरक्षण में वर्गीकरण के फैसले पर अमल करना शुरू कर दिया है। bsp सुप्रीमो Mayawati ने आगे सरकार पर भी हमला बोला था। उन्होंने कहा था कि राज्य सरकार अपने फायदे के लिए फूट डालो और राज करो की नीति अपना रही है। वहीं अगर दूसरी ओर यूपी उपचुनाव की बात करें तो बसपा ने सभी नौ सीटों पर यहां अपने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन सभी सीटों पर उसे हार का सामना करना पड़ा। इनमें से सात सीटों पर बसपा की जमानत जब्त हो गई। कुछ सीटों पर उसे एक हजार के आसपास ही वोट मिल पाए। कुल मिलाकर उपचुनाव में बसपा की हालत एकदम खस्ता हो गई। यूपी उपचुनाव में बसपा की शर्मनाक हार हुई। बसपा ने सभी नौ सीटों पर अपने उम्मीदवार तो उतारे, लेकिन एक भी सीट पर जीत नसीब नहीं हुई। और तो और कई सीटों पर एक हजार से भी कम वोट मिले। और अगर सभी नौ सीटों के वोट को जोड़कर देखें तो बसपा को कुल मिलाकर एक लाख बत्तीस हजार नौ सौ उनतीस वोट ही मिल पाए। मतलब यूपी उपचुनाव में बसपा पूरी तरह पिट गई। दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में भी bsp का काफी खराब प्रदर्शन रहा था। वो अपना खाता भी नहीं खोल पाई थी। मतलब साफ है कि यूपी में बसपा लगभग पूरी तरह हाशिए पर पहुंच चुकी है। सिर्फ एक ही विधायक बचा है, लोकसभा और विधान परिषद में शून्य है। वहीं राज्यसभा में अब उसकी सिर्फ एक ही सीट रह गई है। उधर यूपी उपचुनाव में सपा को दो सीटों पर जीत मिली। सपा ने जिन सीटों पर जीत दर्ज की उनमें करहल और सीसामऊ सीट शामिल है। यूपी उपचुनाव में bjp ने शानदार जीत दर्ज की। यूपी की नौ विधानसभा सीटों में से bjp ने छह सीटों पर जीत हासिल की, जबकि एक सीट मीरापुर उसके सहयोगी दल आर एल डी के खाते में गई। bjp ने जिन सीटों पर जीत दर्ज की उसमें गाजियाबाद, फूलपुर, खैर, कुंदरकी, कटहरी और मझवा सीटें शामिल हैं। हालांकि samajwadi party जहां maharashtra में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने में कामयाब रही, इससे पहले भी samajwadi party के maharashtra में कई प्रत्याशी चुनाव जीत चुके थे, लेकिन इस बार जिस तरह से bjp और उसके सहयोगियों ने maharashtra में जीत हासिल की, इन सबके बीच सपा की जीत के मायने निकाले जा रहे हैं। और इससे इंडिया गठबंधन में भी akhilesh yadav को पूरी तरह से इग्नोर करने की कोशिश शायद अब दोबारा ना हो। लेकिन दूसरी तरफ इस वक्त अपनी पार्टी के बचे खुचे अस्तित्व को वापस पाने की जद्दोजहद से गुजर रही बसपा सुप्रीमो Mayawati का jharkhand में akhilesh yadav से आगे निकल जाना akhilesh yadav के लिए भी कम शॉकिंग नहीं रहा होगा। फिलहाल इस पूरी रिपोर्ट पर आपका क्या कहना है, कमेंट में लिखकर अपनी राय जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहें india public khabar. हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।